दोस्तों, अलंकारों में हमने शब्दालंकार को देखा, शब्दालंकार में श्लेष को देखा, यमक को देखा, अनुप्रास को देखा। शब्दालंकारों में ही वक्रोक्ति की भी चर्चा की जाती है। वक्रोक्ति का जो शाब्दिक अर्थ होता है वह वक्र कथन से लिया जाता है। वक्रोक्ति का शाब्दिक अर्थ वक्र कथन से लिया जाता है और इसे ही वचन वक्रता भी कह दिया जाता है। बात को टेढ़ी मेढ़ी शैली में कहने की कोशिश, वास्तव में अलंकार में यही वक्रोक्ति है और कथन की यही शैली वचन वक्रता है। सूरदास की जब रचना को आप पढ़िएगा तो सूरदास की रचना में वचन वक्रता है, वाग विदग्धता है। यह माना गया कि आचार्य कुंतक से वक्रोक्ति अलंकार और वक्रोक्ति शैली अधिक प्रभावित हुई या फैली। तो वक्रोक्ति अलंकार या वक्रोक्ति शैली को प्रभावशाली बनाने में, इसे स्थापित करने में आचार्य कुंतक का योगदान था। दोस्तों, यह वक्रोक्ति शैली है क्या? जब कोई बात घुमा फिरा करके कही जाए, किसी को कहना हो कि तुम एक नंबर के अभागे हो और उसकी जगह आप उसे कह रहे हैं कि तुम बहुत बड़भागी हो, तुम सौभाग्यशाली हो, तो वास्तव में यही वक्रोक्ति शैली है। जैसे गोपियां उद्धव जी को कहती हैं, उद्धव तुम हो अति बड़भागी, उद्धव तुम हो अति बड़भागी। अब वास्तव में गोपियां कहना चाह रही थीं कि हे उद्धव जी, तुमसे बड़ा दुर्भाग्यशाली व्यक्ति, तुमसे अधिक अभागा इस संसार में कोई नहीं होगा। क्यों? क्योंकि पुरैन पात रहत जल बिच बिंदु एक न लागी। तुम कृष्ण रूपी प्रेम के महासागर में रहकर भी प्रेम की एक बूंद को नहीं चख पाए, इसलिए भला तुमसे अधिक अभागा कौन होगा। लेकिन फिर भी गोपियां उद्धव को बड़ भागी कहती हैं। जैसे यही गोपियां शहरी लोगों के विषय में देखिए क्या कहती हैं। कहती हैं, मधुबन सब अति धर्मज्ञ, मधुबन सब अति कृतज्ञ धर्मीले। तो अति धर्मज्ञ या कृतज्ञ धर्मीले, परहित डोलत हैं बोलत बचन सुरीले। परहित डोलत हैं बोलत वचन सुरीले। क्या वास्तव में शहरी लोग किए हुए उपकारों को मानते हैं क्या? कृतज्ञ होते हैं क्या? शहरी लोग दूसरे के उपकार के लिए परहित डोलते हैं क्या? शहर की संस्कृति तो राजनीति से ग्रसित है। शहरी लोग सेल्फ सेंटर्ड होते हैं, शहरी लोग आत्मकेंद्रित होते हैं, सेल्फिश। भला क्या वो उपकार करेंगे किसी पर? भला वो क्या किसी के उपकारों को ना तो वो स्वीकार करते हैं, ना किसी के प्रति उपकार का भाव रखते हैं। तो भी गोपियाँ गोपियाँ कहती हैं मधुबन सबती कृतज्ञ धर्मीले। ये शहरी लोग उपकारों को मानने वाले भी होते हैं और धर्मपरायण भी होते हैं, यानी उपकार करने वाले भी होते हैं। परोपकार के लिए ही ये घूमते हैं और मीठे वचन बोलते हैं। एक बात तो तय है कि शहरी लोग मीठे वचन बोलते हैं, लेकिन उनका जो उद्देश्य है वह कहीं से भी दूसरे को धोखा देने का ही होता है। मुंह में राम बगल में छुरी, मीठी बोली बोल करके दूसरे को ठगने का। तो जो वक्रोक्ति है वक्र कथन है, यही वचन वक्रता है। अब यदि आप इसे <coughs> दूसरे रूप में देखें तो सूरदास के विषय में आचार्य शुक्ल एक बात लिखते हैं कि सूरदास में जितनी सहृदयता और भावुकता है उतनी ही मात्रा में वचन वक्रता और वाग विदग्धता है। वचन वक्रता का अर्थ हो, कुल मिलाकर एक बात हम लोग समझ पाए कि जो शब्दालंकार है वह शब्दों में चमत्कार उत्पन्न करने के लिए आता है। यानी शब्दालंकार का अर्थ ही होता है जहां शब्द के माध्यम से चमत्कार उत्पन्न हो। आइए दोस्तों अर्थालंकार को जानने की कोशिश करें कि अर्थालंकार क्या है, इसका क्या उपयोग है और अर्थालंकार के मुख्य कौन-कौन से भेद हैं। अर्थालंकार में सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है उपमा अलंकार को। किसे महत्वपूर्ण माना जाता है? उपमा अलंकार को।
दोस्तों, उपमा शब्द उप और मां से बना है। उप का अर्थ होता है निकट और मां का अर्थ होता है तुलना। ये तुलना जो है समता दर्शाने के लिए, दो चीजों में समता दर्शाने के लिए उपमा दी जाती है। इसीलिए उपमा को सादृश्यमूलक अलंकार में रखते हैं। सदृश, समता दर्शाना दो वस्तुओं में। जाहिर सी बात है कि जब दो वस्तुओं में समता दर्शाएंगे या उनकी तुलना करेंगे, उनमें सादृश्यता दर्शाएंगे, तो एक वस्तु उपमेय होगी और एक वस्तु उपमान होगी। दोस्तों, यह माना गया कि उपमेय और उपमान दोनों संज्ञा के रूप होते हैं। याद रखिए, कई बार इस प्रकार के भी प्रश्न आते हैं कि भाई जब आप रूपक की चर्चा करते हैं या जब आप उपमा दर्शाते हैं तो इनमें कैसा संबंध होता है, क्या ये पद विशेषण होते हैं या संज्ञा। तो याद रखिए, उपमेय और उपमान हर हाल में संज्ञा पद होते हैं। कैसे? जैसे मान लीजिए मुख की उपमा चंद्रमा से दी जाए या चरण की उपमा कमल से दी जाए या आँखों की उपमा खंजन से दी जाए, खग से दी जाए, कमल से, नील कमल से, या बालों की उपमा भौ भौरों के जाल से दी जाए, तो आप देखें कि दोनों वस्तुएं संज्ञाएं हैं। यदि किसी ने कहा कि तुम्हारे दांत मोतियों की तरह हैं, तो दांत भी संज्ञा, मोती भी संज्ञा। इसलिए जो उपमेय और उपमान है, सबसे पहली बात कि याद रखिए दोनों संज्ञा पद होते हैं। अब आइए इनको जानने की कोशिश करें कि इनका मतलब क्या होता है। हम जिस वस्तु की जिस वस्तु की उपमा देते हैं वही उपमेय है। जिसे हम खाते हैं खाद्य है, जिसे हम पीते हैं वो पेय है। तो जिसकी हम उपमा देते हैं वो उपमेय है। और जिस वस्तु से, ध्यान से सुनिएगा, जिस वस्तु से उपमा देते हैं वही उपमान है। उपमान का अर्थ प्रतिमान होता है। कैसे भाई? ऊंचाई का कोई प्रतिमान होगा जैसे पर्वत, पहाड़, गहराई का कोई प्रतिमान होगा जैसे सागर, विशालता या फैलाव का कोई प्रतिमान होगा जैसे आकाश, कोमलता का कोई प्रतिमान होगा जैसे मोम, जैसे कांच, जैसे चूड़ी। तो मान लीजिए कि कोई कहता है कि दिल शीशे की तरह नाजुक है, तो आपने दिल की उपमा दी, इसीलिए दिल उपमेय है। और भाई नाजुक का प्रतिमान क्या है? शीशा, कहीं भी गिर के चटक जाता है, फूट जाता है, तो शीशा क्या है? उपमान। दिल उपमेय, शीशा उपमान। जैसे किसी ने कहा कि हृदय सागर की तरह गहरा है, तो भाई हृदय जो है सागर से इसकी हम तुलना दर्शा रहे हैं कि हृदय में भी गहराई है, लेकिन ये गहराई किसकी तरह है? तो प्रतिमान गहराई का सागर है, यानी हृदय उपमेय है और सागर उपमान है। दोस्तों, एक वाक्य से समझते हैं कि आंखें, आंखें कमल की तरह सुंदर हैं। अब समझिए कि किसकी हम चर्चा कर रहे हैं, किसकी उपमा दे रहे हैं? आंखों की। तो आंख ही उपमेय है। और दोस्तों, किस वस्तु से ये उपमा दे रहे हैं? कमल से, यानी सौंदर्य का प्रतिमान क्या है? कमल। तो कमल उपमान होगा। अगर उपमेय उपमान समझ में आया हो तो अच्छी बात, अन्यथा एक बार और सुनिए। हम जिस वस्तु की चर्चा करते हैं वही उपमेय है, जिस वस्तु से तुलना दर्शाते हैं वही उपमान है। जैसे दांत मोती की तरह चमकदार है, तो किस वस्तु की चर्चा की हमने? दांतों की चर्चा या दांतों का सौंदर्य दर्शाने के लिए किससे तुलना की? मोती से। तो दांत उपमेय, मोती उपमान। अरे हाँ या ना, बाल भौरों के जाल की तरह है, केश। तो भाई किस चीज की चर्चा कर रहे हैं हम लोग? केशों की, बालों की। और किससे उपमान क्या है? काले रंग का, तो भंवरा। अब आप समझिए कि भंवरा यदि उपमान है तो बाल उपमेय है। जैसे किसी ने कहा कि उनका हृदय शीशे की तरह पारदर्शी है। अब मान लीजिए कोई व्यक्ति बिल्कुल छली कपटी ना हो, छल कपट उसके हृदय में ना हो, तो उसका हृदय क्या है? पारदर्शी है, उसका हृदय उदार है। तो उपमेय क्या होगा? हृदय। और किस वस्तु से हम चर्चा कर रहे हैं, प्रतिमान क्या है पारदर्शिता का? तो शीशा। तो हृदय शीशे की तरह, दर्पण की तरह पारदर्शी है, यानी दर्पण या शीशा उपमान, हृदय उपमेय। दोस्तों, उपमा के चार अंग माने गए। ये बचपन से हम लोग पढ़ते आए और आप सब भी जानते ही हैं कि उपमा के चार अंग माने गए। क्या क्या? उपमेय पहला, दूसरा उपमान, तीसरा साधारण धर्म और चौथा वाचक शब्द। ध्यान से सुनिएगा, जो लोग बिल्कुल नए हैं या नए सिरे से सीख रहे हैं। उपमा के चार अंग माने गए। क्या क्या? उपमेय, उपमान, साधारण धर्म, वाचक शब्द। दोस्तों, हम उपमेय को जान पाए कि उपमेय वह वस्तु है जिसकी चर्चा की जाती है या जिसकी तुलना की जाती है, और उपमान वह वस्तु है जिससे चर्चा की जाती है, यानी उपमान प्रतिमान है और जो उपमेय है वह वस्तु है जिसकी हम चर्चा करते हैं।
अब ये साधारण धर्म क्या है? कॉमन गुण। दोनों में कॉमन जो गुण हो, कैसे? देखिए, जैसे कोई कहे कि हृदय सागर के समान गहरा है। दोस्तों, एक तो हमने हृदय की चर्चा की है, इसीलिए हृदय उपमेय है। गहराई का जो प्रतिमान है वो सागर है, इसीलिए सागर उपमान है। दोनों वस्तुओं का एक गुण है, एक सामान्य गुण है या एक साधारण धर्म है दोनों में, कि दोनों गहरे हैं, हृदय भी गहरा है, सागर भी गहरा है। तो गहरा ही साधारण धर्म है। और के समान या की तरह या सरिस या समान या सम या सरीखा, ऐसे शब्दों को ही हम वाचक शब्द कहते हैं। क्या कहते हैं? वाचक शब्द। दोस्तों, यदि एक दो और वाक्यों को ले लें तो बात और आसान हो जाए। जैसे मन मोम की तरह कोमल है। भाई, या मान लीजिए हृदय पाषाण की तरह कठोर है। मान लीजिए कि कोई ऐसा व्यक्ति है जिसका हृदय बहुत ही कोमल है, तुरंत द्रवित हो जाता है, तो कहेंगे कि उसका मन और मोम दोनों में एक ही सामान्य धर्म है, साधारण धर्म है, कोमलता। तो कोमलता साधारण धर्म, मन उपमेय, मोम उपमान की तरह वाचक शब्द। की तरह क्या होगा? वाचक शब्द, कोमल साधारण धर्म। अब जरा सोचिए, प्रतिमान को ही उपमान कहते हैं, किसी चीज का पैमाना, मापक। कठोरता का प्रतिमान क्या होता है? पाषाण। भाई पाषाण पत्थर नहीं पिघलता जल्दी। तो किसी का हृदय द्रवित ना हो, पिघले नहीं, संवेदनशील ना हो, बिल्कुल पत्थर की तरह जड़ हो, तो कहेंगे कि हृदय यानी उपमेय, पाषाण यानी उपमान, दोनों में कॉमन गुण क्या होता है? कठोरता। तो साधारण धर्म और की तरह वाचक शब्द। की तरह क्या होगा दोस्तों? वाचक शब्द। दोस्तों, इसीलिए उपमा अलंकार के मूलतः दो भेद किए गए, किंतु और भी उसके कई भेद किए गए। जैसे आपने पूर्णोपमा, लुप्तोपमा ये तो सुना होगा, लेकिन और भी उसके कुछ भेद हैं, जैसे मालोपमा, जैसे रसनोपमा, जैसे अन्वय, जैसे प्रतीप। आइए इनको एक एक करके समझें, क्योंकि कई बार इनसे फैक्चुअल प्रश्न आते हैं। तो दोस्तों, उपमा अलंकार के कितने अंग होते हैं? चार। पूछा जा सकता है उपमा अलंकार के कितने अंग या अवयव होते हैं? चार। करेक्ट है दोस्तों। अब यदि उपमा के चार अंग हैं और इस आधार पर उपमा के भेदों की बात की जाए तो आपसे पूछा जा सकता है कि यह बताएं कि उपमा के क्या-क्या भेद हो सकते हैं, उन्हें आप किस रूप में उद्घाटित करेंगे। दोस्तों, यदि उपमा के कुछ भेदों की बात की जाए तो उपमा के कई भेद हैं, जैसे पूर्णोपमा। पूर्ण उपमा का अर्थ होता है जिसमें उपमा के चारों अंग हों, यानी उपमेय भी हो, उपमान भी हो, साधारण धर्म भी हो और वाचक शब्द भी हो। कैसे? आइए इसको वाक्य से सीखते हैं, बाद में कविता से देखेंगे। जैसे किसी ने कहा कि शरीर दूध की तरह धवल है। भाई धवल यानी गोरा, तो शरीर गोरा है किसकी तरह? दूध की तरह। एक चीज तो समझने लायक है कि जो गोराई है या जो धवलता है उसका प्रतिमान क्या है? दूध। तो दूध होगा दोस्तों उपमान, शरीर होगा उपमेय, जो की तरह है वो वाचक शब्द, और जो धवलता है वो साधारण धर्म। छोटी से लेके बड़ी परीक्षाओं में ये फैक्चुअल मुद्दे भी पूछे जाते हैं। तो उपमा अलंकार के भेदों में पूर्णोपमा, पूर्णोपमा उसे कहते हैं जहां उपमा के चारों अंग हों। अब मान लीजिए एक दूसरा भेद है उपमा अलंकार का जिसे लुप्तोपमा कहते हैं। क्या कहते हैं? लुप्तोपमा। इसका मतलब ही है कि उपमा के जो चारों अंग हैं उनमें से कोई एक या एक से अधिक लुप्त है। कैसे? इसी वाक्य को जरा छोटा कर दीजिए। शरीर दूध की तरह है। जरा गौर कीजिए तो इसमें कौन सा अंग गायब है? तो शरीर दूध की तरह है, क्या गायब है? धवल। इसमें साधारण धर्म नहीं है। इसमें क्या नहीं है दोस्तों? साधारण धर्म नहीं है, इसीलिए उपमा का एक अंग लुप्त है, इसे लुप्तोपमा कहेंगे। कई बार और भी एक अंग गायब हो सकता है, जैसे शरीर दूध सम या शरीर दूध है। अब इतना आपने कह दिया तो दो दो अंग गायब हो गए, साधारण धर्म भी, वाचक शब्द भी। जैसे मन पर्वत की तरह अडिग है, समझिए, मन पर्वत की तरह अडिग है, मन उपमेय, पर्वत उपमान की तरह वाचक शब्द, अडिग साधारण धर्म। लेकिन कभी-कभी हम लोग सिर्फ इतना कहते हैं उसका मन पर्वत की तरह है, या सिर्फ कह देना उसका मन पर्वत है। समझिए, जहां आप उपमा के चारों अंगों में किसी एक अंग का प्रयोग नहीं करेंगे, यदि कविता में कोई अंग लुप्त हो तो उसे लुप्तोपमा कहते हैं, चारों अंग हो उसे पूर्णोपमा कहते हैं। दोस्तों इसी प्रकार कुछ और भी भेद उपमा अलंकार के किए गए। क्या क्या? जैसे मालोपमा। मालोपमा का अर्थ है माला की तरह उपमा। जब उपमेय एक ही हो और उसके उपमान कई हो। कैसे? मान लीजिए कि किसी ने कहा कि तुम्हारी आंखें हिरनी की आंखों के समान हैं, कमल की तरह हैं, खंजन नयन की तरह हैं। यानी उपमेय जब एक हो और उपमान कई हो। जैसे एक गाना आपने सुना होगा, एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा जैसे खिलता कमल, जैसे मंदिर में हो कोई जलता दिया, जैसे वन में हिरन। उपमेय जब एक हो और उपमान कई हो, मानो उपमानों की माला बना दी गई हो, तो उसे मालोपमा कहते हैं। इसे लिख लीजिए, जहाँ उपमेय तो एक ही हो लेकिन उपमान कई हो तो उसे मालोपमा कहते हैं। क्या कहते हैं? मालोपमा। फिर से सुनिए, उपमा अलंकार के कितने अंग हैं? चार। क्या क्या? उपमेय, उपमान, साधारण धर्म, वाचक शब्द। पूर्णोपमा किसे कहते हैं? जहाँ चारों अंग हों। लुप्तोपमा किसे कहते हैं? जहाँ चारों अंग में कोई एक या दो लुप्त हो। मालोपमा किसे कहते हैं? जहाँ उपमेय तो एक ही हो किंतु उपमान बहुत सारे हों। ऐसे ही दोस्तों एक चौथा भेद है इसमें, रसनोपमा। रसना या करघनी का बोध आता है। इसका क्या मतलब है? जहां उपमेय भी कई सारे हों और उपमान भी कई सारे हों। अब जैसे मान लीजिए कोई कहे कि तुम्हारी आंखें मृग के समान हैं, तुम्हारे दांत मोती के समान हैं, तुम्हारी गर्दन सुराही के समान है, तुम्हारे भौं कमान के समान हैं, तुम्हारी आंखें तीर के समान हैं, तुम्हारी नाक तोते के समान। तो जहाँ उपमेय भी कई हों और उपमान भी कई हों तो उसे रसनोपमा कहते हैं। क्या कहते हैं दोस्तों? रसनोपमा। दोस्तों एक पांचवा भेद इसमें आता है, अन्वय या अनन्वय।
जहां उपमेय को उपमान बना दिया जाए, ये सब लिखते जाइए, जहां उपमेय को उपमान बना दिया जाए तथा उपमान को उपमेय बना दिया जाए तो उसे अन्वय कहते हैं। क्या कहते हैं? फिर से, जहां उपमेय को उपमान बना दिया जाए और उपमान को उपमेय, तो उसे ही अन्वय, मिला देना, अन्विति कर देना। और दोस्तों एक इसका छठा भेद है प्रतीप अलंकार। याद रखिए, प्रतीप उपमा का विरोधी होता है। जहां उपमान की तुलना उपमेय से की जाए, लिख लीजिए, प्रतीप में उपमान की तुलना उपमेय से की जाती है। कैसे? मान लीजिए कि कोई कहता है तुम्हारा मुख चांद की तरह सुंदर है, तो ये तो उपमा अलंकार है, लेकिन जैसे किसी ने कहा कि चांद तुम्हारे मुख की तरह सुंदर है, उपमान की ही चर्चा जब उपमेय से की जाए तो उसे प्रतीप कहते हैं। जैसे कोई कहे कि सागर उसके हृदय की तरह विशाल है, जैसे कोई कहे कि पत्थर उसके हृदय की तरह कठोर है, तो उसे प्रतीप कहते हैं। इनको एक एक बात को लिखिए। अब आइए कविता के माध्यम से इन्हें समझने की कोशिश करते हैं।